आज हम सीखेंगे बट्टा और खरिदारी से संबंदित कर के बारे में अक्सर दुकांदार ग्राहकों को अकर्षित करने के लिए तथा अपनी वस्तूओं को बेचने के लिए वस्तू के अंकित मूल्य यानि मार्क्ट प्राइस MP पर कुछ छूट देते हैं जैसे यहां एक कमीज का अंकित मूल्य 250 रुपए है जबकि उसका विक्रय मूल्य यानि सेलिंग प्राइस SP 200 रुपए है इस तरह से ग्राहक को अंकित मूल्य पर कुछ छूट मिल रही है जिसके साथ वह कमीज को 200 रुपए में खरिद सकता है किसी वस्तो के अंकित मूल्य में दी जाने वाली छूट को बट्टा यानि डिसकाउंट कहते हैं क्या आप बता सकते हैं कि यहां बट्टा कितना है सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं हम अंकित मूल्य से विक्रय मूल्य को घटा कर बट्टा ग्याद करते हैं जैसे इस थिती में बट्टा बराबर अंकित मूल्य 250 रुपे, रिण विक्रे मूल्य 200 रुपे बराबर 50 रुपे, अधिकतर बट्टा प्रतिशत की रूप में दिया हुआ होता है, इसलिए हम इस थिती में बट्टे की प्रतिशत की गण्ना करेंगे, चुकि बट्टा अंकित मूल्य पर है इसलिए हम अंकित मूल्य को आधार मानते हैं और बट्टा प्रतिशत में दर्शाते हैं यह हम इस प्रकार करते हैं जैसे यहां बट्टा प्रतिशत बराबर 50 बटे 250 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 1 बटे 5 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 20 प्रतिशत अब चलिए जानते हैं खरीदारी से संबंदित कर यानि टैक्स के बारे में हम तरह तरह की वस्तुएं खरीदते हैं क्या आपने खरीदारी के बिल को ठीक से देखा है आपने पाया होगा कि इस पर वस्तो के मूल्य के साथ कुछ अतिरिक्त मूल्य कर यानि Tax के रूप में लिया जाता है जैसे बिक्री कर यानि Sales Tax, VAT यानि Value Added Tax या माल और सेवा कर यानि Goods and Services Tax, GST, इत्यादी यह कर सरकार को चुकाया जाता है, जिसे सरकार स्वास्थ्य, शिक्षा जैसे सुविधाओं के लिए खर्च करती है अधिकतर करो को प्रतिशत के रूप में दर्शाया जाता है चलिए कुछ उधार्णों से सीखें कि इनकी गणना कैसे की जाती है सायली तीन सो रुपे की एक किताब खरीदती है यदि विक्री कर की दर साथ प्रतिशत है तो ज्याद कीजिए उसके द्वारे दुकांदर को कितने धनराशी दी जाएगी यहां तीन सो रुपे किताब का विक्रय मूल्य है विक्री कर हमेशा वस्तु के विक्रय मूल्य पर लगता है और यह बिल की धनराशी में जोड दिया जाता है इस तरह से यहां तीन सो रुपे पर अतिरिक्त साथ प्रतिशत का विक्री कर लगेगा यानि कि बिक्री कर बराबर साथ बटे सो गुणा तीन सो बराबर इकीस रुपे यानि कि तीन सो रुपे की किताब खरीदने पर इकीस रुपे बिक्री कर लगेगा यानि कि बिल की देयराशी होगी क्रय मूल्य यानि कॉस्ट प्राइस धन बिक्री कर यानि सेल्स टैक्स बराबर तीन सो रुपे धन इकीस रुपे बराबर तीन सो इकीस रुपे जुलाई 2017 से भारत सरकार ने माल और सेवा कर या जीएस्टी लागू किया है यह कर माल की आपूर्ती यानि सप्लाई अव गुड्स या सेवा यानि सर्विसस या दोनों पर लगाया जाता है मानली जीए एक दुकानदार ने 18,880 रुपे में एक टीवी बेचा जिसमें 18 प्रतीशत जीएस्टी सम्मिलित था पता कीजिए जीएस्टी जोडने से पहले टीवी का मूल्य क्या था 18 प्रतीशत का अर्थ है 18 बटे 100 यानि कि अगर हम टीवी का प्रारंभिक विक्रे मूल्य 100 रुपे माने तो इस पर 18 रुपे जीएस्टी लगता है इस तरह से विक्रे मूल्य होगा 100 रुपे धन 18 रुपे बराबर 118 रुपे जब विक्रे मूल्य 118 रुपे है तब प्रारंभिक विक्रे मूल्य 100 रुपे है इस तरह से जब विक्रे मूल्य 1 रुपे होगा तब प्रारंभिक विक्रे मूल्य 100 बटे 118 रुपे होगा इस तरह से जब विक्रे मूल्य 18,88 होगा तब प्रारंभिक विक्रे मूल्य होगा 100 बटे 118 गुणा 18,888 रुपए बराबर 100 गुणा 160 रुपए बराबर 16,000 रुपए इस तरह से GST जोडने से पहले टीवी का मूल्य था 16,000 रुपए आज हमने सीखा बट्टा और खरीदारी से संबंदित कर के बारे में अगली वीडियो में इनसे जुड़े कुछ मज़ेदार उधारनों को देखेंगे